Hello friends, welcome to Excelism, the power to think beyond. तो आज के इस वीडियो में we are going to learn how to edit data. किसी सेल में आपने एक डेटा डाल रखा है, उसको एडिट कैसे करें। अब डेटा भी कई तरह के हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में we are going to learn how to edit a text in a cell, या फिर how to edit a function और formula, how to undo और redo थिंग्स, और how to go to a particular area. ये चार चीज़ पे आज हम फोकस करने वाले हैं। तो पहली चीज़, how to edit a text. कोई भी नॉर्मल टेक्स्ट को एडिट करने के लिए मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है कि आप या तो यहाँ पे डबल क्लिक कर सकते हैं किसी भी सेल पे, तो आपका एक कर्सर ब्लिंक होने लग जाएगा, उस पर आप बैक स्पेस करके कुछ भी एडिट कर सकते हैं जो भी आपका मन हो। या फिर एक और ऑल्टरनेटिव क्या है कि आप सीधा एफ टू बटन दबा सकते हैं, फिर तो भी कर्सर ब्लिंक करने लग जाएगा, आप एडिट कर सकते हैं अपने सेल में डेटा को। और अगर आपको कोई डेटा मासेज में, मासेज में एडिट करना हो, इन केस फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं कि यहाँ पे अक्टूबर नवंबर दिसंबर में जो बी ई आर है उसकी जगह आपको कुछ और चाहिए सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर में, तो मैं क्या करूँगा, नॉर्मली कंट्रोल एफ दबाऊँगा। ये एक शॉर्टकट है फाइंड, फाइंड बटन के लिए, और रिप्लेस बटन के लिए का शॉर्टकट या तो आप यहीं पे भी आप चूज़ कर सकते हैं, या फिर रिप्लेस बटन का भी शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एच, तो ये रिप्लेस का बटन आ जाएगा। तो आपको फाइंड क्या करना है, बी ई आर टेक्स्ट में से, और उसको रिप्लेस करना है let's say B A R से। तो हम सब यहाँ पे रिप्लेस वाला बटन दबाएंगे, बटन दबाएंगे। यहाँ पे ज-, यहाँ पे लिखा हुआ है all done, we made four replacements, okay. तो यहाँ पे चारों में बी ई आर की जगह बी, बी ई आर की जगह बी ए आर आ गया। तो यह फाइंड और रिप्लेस बटन का यूजेज, जिससे आप मा-, अ, अबंडेंस में या मासेज में टेक्स्ट में एडिटिंग कर सकते हैं। अब अगर बात करें फंक्शन या formula एडिट करने के लिए, तो यहाँ पे हम एक नॉर्मल सा फंक्शन लगा देते हैं सम वाला। सपोज कीजिए हमें तीन नंबर्स ऐड करने हैं, तो इसका आंसर आ गया थ्री थर्टी। बट अगर आपको यहाँ पे कुछ एडिटिंग करनी है तो यहाँ पे थ्री थर्टी दिख रहा है, वही आप डबल टैप कर सकते हैं, डबल क्लिक कर सकते हैं इसमें, तो भी आप एडिट कर सकते हैं formula मैनुअली, या फिर आप फंक्शन एफ टू दबा सकते हैं तो भी कर सकते हैं, या फिर तीसरा ऑल्टरनेटिव है यहाँ पे जाके आप formula बार में भी एडिट कर सकते हैं जो भी आपको चेंजेस करने हैं। तो हमने सीख लिया how to edit text, how to edit function of formula. अगर आपको कोई चीज़ undo या redo करनी है तो अगर आपको undo करना है तो आप कंट्रोल जेड दबा सकते हैं। कंट्रोल जेड अगर मैं दबाऊँ तो यहाँ पे ये undo हो रहा है। Let's say यहाँ पे हमने कुछ लिखा, एंटर दबाया, कंट्रोल जेड दबाया, ये undo हो गया। और अगर हमें redo करना है कोई भी चीज़ तो हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल वाई दबा सकते हैं, तो ये redo हो जाएगा। और undo और redo के लिए अगर आपको शॉर्टकट समझ में ना आए तो आप यहाँ पर इससे भी यूज़ कर सकते हैं, क्वालिटी, क्यू ए टी से, क्विक एक्सेस टूल बार से। यहाँ पे ये undo का बटन है, यहाँ पर ये redo का बटन है। अब चौथी चीज़ जो हम सीखने वाले हैं वो है how to go to a particular area. तो यहाँ पे Goto ऑप्शन करके आता है, उसका शॉर्टकट होता है control plus G. Control G दबाने से ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा आपके सामने।
Goto button, आपको जो भी सेल में जाना है, सपोज कीजिए एच नाइन्टी पे जाना है आपको, तो आप सिर्फ एंटर दबाइए, आप सीधा उस सेल पे चले जाएंगे। तो हमने आज चार चीज़ें सीखी है, जो है edit text, edit function of formula, undo और redo, या फिर how to go to a particular area. चारों के शॉर्टकट्स अगर मैं नेमली लूँ तो एडिट टेक्स्ट का है, फाइंड रिप्लेस का control F, control H, edit function का या तो डबल क्लिक या फिर एफ टू बटन दबा सकते हैं, undo redo का control Z, control Y, and how to go to a particular area का control plus G, go to option. तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। Please stay tuned with this channel for further videos on Microsoft Excel.